हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे सबसे अच्छा टाइम कौन सा होता है workout का। बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि हमें कब एक्सरसाइज करनी चाहिए जिससे हमारी बॉडी को अच्छा रिजल्ट मिले, मतलब हम किस टाइम पे workout करेंगे वो हमारी बॉडी के लिए इफेक्टिव होगा। ये अक्सर क्वेश्चन करते हैं लड़के मेरे को, खास करके मेरे को जिम में पूछते हैं। तो मैंने इसलिए आज मैं इस टॉपिक के ऊपर ही वीडियो बनाने जा रहा हूँ। मैं आज आपको बताऊंगा कि बेस्ट टाइम कौन सा होता है workout करने का। दो तरह का बताऊंगा, एक तो होता है जो लीगल आंसर दूंगा, एक दूंगा मैं कंफर्टेबल वाला, कि एक कंफर्टेबल के साथ मैं रीजन भी दूंगा उसका क्या रीजन रहता है। तो सबसे पहले मैं बताऊंगा कि लीगली हमें किस टाइम पे अच्छा workout करना चाहिए अपने 24 आवर्स में। तो आंसर ये है कि 24 आवर्स में जब भी आप workout करो वो आपके लिए इफेक्टिव है। बस डिपेंड ये करता है कि तब आपके अंदर कितनी एनर्जी है। जो आप workout परफॉर्म कर रहे हो, क्या आप पूरे एफिशिएंट के साथ कर रहे हो, पूरे एनर्जी के साथ कर रहे हो, जो आपकी स्ट्रेंथ है उसके साथ वो workout परफॉर्म कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। तो आपका फुल डे में जब आप अपने आप में फुल एनर्जेटिक फील करते हो तब आप workout करोगे, चाहे वो workout सुबह का हो, चाहे वो दिन का हो, चाहे वो रात का हो, चाहे वो मिड नाइट का हो, चाहे वो नून का हो, चाहे मिड नून का हो, किसी भी टाइम पे आप workout को परफॉर्म कर सकते हो। जब आपको लगे कि इस वक्त मेरे अंदर फुल एनर्जी है और मैं अच्छे से workout करूं, तब वो workout सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होगा। जो आपकी स्ट्रेंथ होगी, एक घंटा workout, डेढ़ घंटा workout, उससे भी अगर ज़्यादा workout कर रहे हो उस टाइम पे, तो सोचो उस वक्त आपका कितनी एनर्जी है और वो आपकी सारी एनर्जी workout में यूटिलाइज होती है और उस वक्त आप सबसे अच्छा रिजल्ट गेन कर सकते हो। तो workout का कोई भी एक पर्टिकुलर टाइम नहीं है कि कहते हैं कि मॉर्निंग अच्छा टाइम है, इवनिंग अच्छा टाइम है। तो ये दो टाइम एक जनरल टाइम होता है कि इस वक्त बंदा फ्री होता है। जैसे मॉर्निंग में हमारे पास क्या होता है, जो जॉब वाले कस्टमर होते हैं, स्टूडेंट्स होते हैं, तो उनके पास क्या होता है, एक मॉर्निंग में टाइम होता है बचाओ और एक इवनिंग में। तो उस वक्त सबसे ज़्यादा क्राउड कब होता है, सुबह और शाम में। तो उनको लगता है कि सुबह का टाइम बेस्ट होगा या इवनिंग का टाइम बेस्ट होगा। ऐसा कुछ नहीं है, आपको ट्वेंटी फोर आवर में पूरे दिन आप अच्छे से workout परफॉर्म कर सकते हो, चाहे वो इवनिंग का हो, चाहे मॉर्निंग हो, चाहे मिड नून का हो, चाहे मिड नाइट का हो। कभी भी आप जब आपको लगे कि यार मेरे पास इस वक्त हंड्रेड परसेंट एनर्जी है, तो उस वक्त आप अपना workout हिट कर सकते हो। ये तो हमारा एक लीगल आंसर हो गया। दूसरा मैं कंफर्टेबल एक आंसर देता हूँ, कंफर्ट जोन वाला आंसर देता हूँ, जो कि आपके लिए भी अच्छा रहेगा, लाइफ टाइम आप workout कर सकते हो। जब हमारे पास टाइम की कमी होती है तो क्या करते हैं कि जो हमारा टाइम सेटल हुआ होता है तो उसकी एक हमें आदत पड़ जाती है। तो जब वो टाइम उधर से हम उस टाइम में जब हमें एक टाइम नहीं मिलता, उस टाइम को वापस कवर करने में, जब उस टाइम पे हमारे पास कुछ और काम होता है जिसके हम workout नहीं कर पाते हैं, तो उससे क्या होता है कि हमारी workout की रूटीन डिस्टर्ब हो जाती है। जब workout की रूटीन डिस्टर्ब हो जाती है तो उसके बाद वापस ट्रैक पे आना हमारे लिए बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि जो एक, एक ट्रैक हमने गेन किया होता है वो एक बार टूट जाता है। तो जिम में एक workout एक ऐसा फील्ड है, ऐसी चीज़ है जहाँ पे आपको शिद्दत से मेहनत करनी पड़ती है। Workout मतलब मेहनत करनी पड़ती है, तो उसको वापस से मेहनत करने में थोड़ा डिफिकल्टी होती है। अब हर कोई चाहता है कि बैठे बैठे चीज़ मिले, तो अच्छी बॉडी आपको तभी मिलेगी जब आप अच्छी मेहनत करोगे, पैसों से बॉडी नहीं मिलती, करने से मिलती है। मेहनत के साथ आपकी अच्छी डाइट से आपको एक अच्छी बॉडी मिलेगी। अगर मेहनत नहीं करोगे, चाहे डाइट आप फॉलो करोगे तो भी आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। अगर आप मेहनत खूब करोगे, डाइट फॉलो नहीं कर रहे तो भी रिजल्ट नहीं मिलेगा। मतलब आपको दोनों चीज़ को बैलेंस करना पड़ता है। मेहनत तो बहुत जरूरी है, अगर मेहनत करोगे तो आपको रिजल्ट मिलेगा। तो कंफर्ट वाली मैं बात कर रहा था, तो उसमें क्या रहता है कि जब हम सुबह उठते हैं, अपनी आठ घंटे की नौ घंटे की नींद पूरी करते हैं, तो उस वक्त हमारी बॉडी में फुल एनर्जी होती है उठने के बाद। तो उस वक्त क्या करते हैं कि हम थोड़ा आलस होता है, बट अगर हम अच्छे से जिम में चले जाएं तो उस वक्त आप इतनी एनर्जी लेके आते हो कि उस वक्त आप अपना workout कंप्लीट कर सकते हो। मैं मॉर्निंग की बात इसलिए कर रहा हूं क्योंकि पूरे दिन आप काम करोगे, पूरे दिन आप कॉलेज में जाओगे, पूरे दिन आप जॉब करोगे, पूरे दिन अपनी ड्यूटी पे रहेंगे, तो शाम को हम थक गए होते हैं, हमारी एनर्जी पूरी ड्रेनेज हो गई होती है। और एनर्जी ड्रेनेज होने के कारण हम शाम को जो workout करते हैं वो हम उसको अच्छे से नहीं कर पाते हैं। फिर हमें उसके लिए प्री workout वगैरह कोई भी चीज़ यूज़ करती है और करनी पड़ती है। उसके बाद हम कोशिश करते हैं, बट उस वक्त आपकी एनर्जी और कामों में भी लग गई होती है। इसलिए आप शाम को जो workout करते हो थके हुए होते हो, अच्छे से कर लेते हो, परफॉर्म कर लेते हो, बट वो एक लंबे टाइम टाइम तक नहीं रहता। जब एक टाइम आता है कि आप उसको छोड़ देते हो, workout करना छोड़ देते हो, जिम जाना छोड़ देते हो, कहीं भी workout छोड़ देते हो, क्योंकि एक थकावट सी होती है, वो काम कब बंद खत्म हो रहा है कब नहीं हो रहा है, तो वो जो आपका टाइम होता है वो उसको आप कवर नहीं कर पाते हो। तो मॉर्निंग का ये रहता है कि अगर आपने मॉर्निंग में अपना workout कंप्लीट कर दिया तो उसके बाद आपका पूरा टाइम आपके लिए फ्री है। अब workout भी एक इस तरह के एडिक्शन है, बाकी नशे को फिर भी आप दो दिन नहीं करोगे चलेगा, बट workout का जो टाइम होता है उस वक्त नहीं करा तो आपको मतलब अच्छा फील नहीं होता है, दिमाग खराब होने लगता है कि आज कुछ स्किप हो गया है, पूरे दिन आपको टेंशन होती है। तो इसलिए जब हम शाम को workout करते हैं तो उस वक्त ना हम कहीं घूमने जा सकते हैं, अगर हम घूमने चले गए दिमाग में रहेगा यार शाम को workout करना है, ना कोई चिल मार सकते हैं, ना कोई मूवी देख सकते हो शाम के टाइम पे, ना कहीं भी हम जा नहीं सकते, क्योंकि रीज़न यही है कि शाम को मेरा workout करना है। अगर workout स्किप हो गया तो रात को नींद ही नहीं आएगी और दूसरे दिन और टेंशन क्रिएट होती जाएगी यार मेरा workout स्किप हो गया। तो मॉर्निंग में जब आप उठते हो उसके बाद एक घंटा अपना workout कंप्लीट कर लीजिए, फिर उसके बाद आपके पास जो तेईस घंटे बचे हैं वो आपके लिए बाकी कामों में यूटिलाइज करो। मॉर्निंग में उठते ही अपना workout कंप्लीट कर लो, फिर बाकी पूरे दिन कुछ भी काम करो, दिल सेटिस्फाई होता है, सुकून होता है। और जब शुरुआत ही आपकी workout से होगी तो आपका पूरा दिन फुल एनर्जी के साथ जाएगा, क्योंकि workout के बाद जो आपको फील आता है ना वो आपके पूरे दिन को अच्छे से मेंटेन करता है और बाकी काम में बड़े अच्छे से दिल लगता है। जितना भी स्ट्रेस होता है सारा workout में निकल जाता है और बाकी पूरे दिन आप अच्छे से काम करते हो, अच्छे से अपना ध्यान रखते हो, जो भी काम कर रहे हो, आपका जो भी प्रोफेशन है उसमें आपको मजा आता है करने में। तो इसलिए मेरे ख्याल से लीगली हम चौबीस घंटे में से कभी भी workout कर सकते हैं, बट कंफर्टेबल के हिसाब से बोलूँ तो मॉर्निंग में आफ्टर उठने के बाद आप अपना workout परफॉर्म करोगे तो आपके लिए वो एक कंफर्ट रहेगा और एक लॉन्ग टर्म रहेगा जिसके साथ आप कंटिन्यूटी अपना workout कर सकते हो जब तक आप एक लंबे समय तक करना चाहो। बट आपको workout हमेशा करना है, चाहे कुछ भी हो जाए, अपना workout कभी स्किप नहीं करना है। तो इस तरह से हम अपने workout को एक लंबे समय तक भी चला सकते हैं। और कौन सा टाइम बेस्ट होता है वो तो कभी भी करो यार, workout का टाइम बेस्ट ही बेस्ट है। सो आई थिंक आपको समझ आ गया होगा कि कौन सा टाइम बेस्ट होता है workout करने के लिए। सो आज के लिए बस इतना ही, अगली बार फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।